हेलो फ्रेंड्स, जितने सेलर्स Amazon India पर सेल करते हैं उनके लिए बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है। Online Sellers जो Amazon India पे सेल करने जा रहे हैं वो भी इस अपडेट को जरूर ध्यान में रखें। तो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, डिटेल में समझते हैं कि क्या बड़ा अपडेट है और ये अपडेट आपके business को कितने हद तक नुकसान या फायदा पहुंचा सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड SHARE जरूर कर दीजिएगा। बात करते हैं बड़े अपडेट की। आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे Amazon ने अपने कमीशन फी से लेके कोरियर चार्जेस, फिक्स फी हर जगह पे बदलाव कर दिया है। मीन्स कुल मिला के अब Amazon sellers की जेब ज़्यादा ढीली होने जा रही है। इशारा आप समझ चुके होंगे, लाइक से ज़्यादा डिसलाइक है, इसका मतलब आप समझ ही गए होंगे कि जो ये अपडेट है फी चेंज का वो सेलर्स को पसंद नहीं आ रहा है। तो पहले देखते हैं कि क्या-क्या फी रिवाइज हुई है, कैसे आपके business को हैम्पर कर सकता है। और उसके पहले एक बात और बता दें, एक बड़ा अपडेट और भी आया है आज की डेट में, वो ये है कि अब आपका जो परफॉर्मेंस डैशबोर्ड है, स्टेप डैशबोर्ड है, जहां से आप किस टीयर में हैं, किस लेवल पे हैं, एडवांस में हैं, प्रीमियम में हैं, स्टैंडर्ड में हैं, ये देखते हैं, वहां पे कुछ और भी मैट्रिसेस नीचे लगा दी गई हैं। अभी फिलहाल ये आपके इवैल्यूएशन में काउंट तो नहीं हो रही हैं, लेकिन ये आपके स्टेप परफॉर्मेंस डैशबोर्ड पे दिखाई जाएंगी, जिसमें आप देख ही सकते हैं कि कितना आपने ऐड चलाया, कितनी आपकी सेल हुई, कितने आपके, अ, प्रोडक्ट्स हैं जिसमें ऑटोमेटिक प्राइसिंग फार्मूला आप चला रहे हैं, कितने एक्टिव लिस्टिंग है, उसमें कितनी प्राइम है, कितना कस्टमर फीडबैक रेटिंग है, ये सारी चीज़ें इंक्लूड की जा रही हैं। लेकिन आपको मालूम ही है कि अगर आज ये परफॉर्मेंस डैशबोर्ड पे शो की जा रही हैं तो आगे चल के ये काउंट भी की जा सकती हैं, बट फिलहाल अभी ये चीज़ें आपके इवेल्युएशन में इंक्लूड नहीं की जाएंगी। लेकिन परफॉर्मेंस डैशबोर्ड पे इनको दिखाया जा रहा है तो कहीं ना कहीं कितना पैसा आप ऐड में लगा रहे हैं, कितनी सेल मिल रही है, कितनी प्राइम लिस्टिंग है, ये इंडिकेट करता है कि Amazon आपको ये दिखाना चाहता है कि आपने कितने ऐड चलाए, कितने क्लस्टर्स में आपने इनरोलमेंट किया है। इसमें ये लिखा नहीं है, मैं आपको बता दूं, वहां पे ये भी दिख रहा है कि आपके पास कितनी जीएसटी है, ये भी दिखाया जा रहा है उस पैनल पे। यहाँ शायद वो लिखना भूल गए होंगे, तो वहां पे ये भी दिख रहा है कि आपके पास कितने क्लस्टर हैं। लेकिन आप देखो इन्होंने सारी चीजें यहाँ पे लिखी, लेकिन ये नहीं लिखा कि क्लस्टर वाला भी वहां पे दिखाई दे रहा है। मतलब अभी भी Amazon एक तरीके से ये माना जा सकता है कि रीजनल डिस्कवरी को खुद से बताना नहीं चाहता है, क्योंकि अगर यहाँ पे क्लस्टर लिख देता वो तो उसको कई लोग पूछते कि ये क्लस्टर क्या चीज़ आ गई है। बट अगर आप जाके स्टेप डैशबोर्ड पे अपने देखेंगे, नीचे क्लस्टर मैट्रिसेस भी इंक्लूड कर दी गई हैं, जहां पे दिख रहा है कि आपके पास कितनी जीएसटी है, कितने क्लस्टर में है।
आपको मालूम ही है Amazon पे जो रिसेंट में एल्गोरिथमिक चेंजेज हुए हैं उसमें आपने देखा होगा कि जितने नॉर्मल सेलर्स हैं उनकी विजिबिलिटी बहुत कम हो गई है और उनकी सेल्स बहुत ज़्यादा डाउन हो रही हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या फी चेंज हुआ है। आप भी Amazon न्यूज़ डैशबोर्ड पे आप जाएंगे तो ये आपको सेलर सेंट्रल में दिखाई देगा। यहाँ पे आप फी चेंजेस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होके आ जाएगा, जहां पे लाइनें तो ऐसी लिखी हैं कि शायद ये सेलर्स के बेनिफिट को देखते हुए फी में रिवीजन हो रहा है, पर आपको मैं याद दिला दूं ऐसा कुछ भी नहीं है। 99% केसेस में मैंने जहां तक देखा है आपके कमीशंस को बढ़ाया गया है, फी को बढ़ाया गया है। सिर्फ एक आध परसेंट कुछ कैटेगरीज होंगी जहां एक परसेंट या आधे परसेंट फी में कम, फी में कमी की गई होगी। यहाँ पे Amazon ने लिखा है कि हम ये सारी फी को रिवाइज कर रहे हैं। भाई Amazon पे रेफरल फी होती है, मतलब जिसको आप कमीशन बोलते हैं, क्लोजिंग फी जिसको लिस्टिंग फी हम बोल देते हैं, वेट हैंडलिंग फी, उसके बाद साथ ही साथ technology fee, pick and pack fee, ये सारी साथ ही साथ एक चीज़ और भी है, जीरो फी जो फुलफिलमेंट पॉलिसी थी वो रिमूव कर दी गई है, अब ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। यहाँ पे अगर आप आएंगे तो ये कमीशन का पूरा चार्ट आपको दिया जा रहा है, जहां पे ये लिखा है इफेक्टिव टिल अप्रैल, 6 अप्रैल और 7 अप्रैल से ये नया रेट लागू होगा। अब जैसे यहां पे भी आप देखिए अभी 11% चल रहा है, लेकिन 7 अप्रैल से 11% सिर्फ 500 के नीचे चलेगा, बाकी 13 और 13.5% हो रहा है। हाँ, ये एक चीज है, Amazon ने बहुत सारी कैटेगरीज में अब एक रेंज दे दी है और उसके हिसाब से कमीशन लगा रहा है। अगर आपका आइटम एक हज़ार रुपये से ज़्यादा का है या पाँच सौ रुपये से ज़्यादा का है, आपको ज़्यादा कमीशन देना पड़ेगा, ठीक है ना। ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है सेलर्स के लिए। तो आप देख लीजिए यहाँ पे आप खुद ध्यान से देखिएगा, हर जगह पे कमीशन बढ़ा हुआ दिखाई देगा। जैसे यहाँ पे 11 से 13.5, यहाँ पे 10.5 से 13, यहाँ पे 7.5 से 10, यहाँ पे 7.5 से 9.5। आप खुद देख लीजिए पूरा यहाँ पे लिखा है। आप Amazon अपडेट डैशबोर्ड पे जाके ये सारी चीज़ें चेकआउट कर सकते हैं जो आपकी कैटेगरी है। आप अभी से देख लें, अगर आप स्टॉक कर रहे हैं फ्यूचर के लिए तो आप ये देख लीजिए, वहाँ पे आपको ज़्यादा आप कमीशन देना पड़ेगा। कुछ जगह पे तो काफ़ी बढ़ गया है कमीशन, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब इतनी सारी कैटेगरीज हैं, आप जहाँ पे सेल करते हैं ज़रूर एक बार इसको देखिएगा। अब आगे आते हैं दूसरी फी के ऊपर। ये तो पूरा कमीशन का स्ट्रक्चर है जो कि मैं देख पा रहा हूं कई जगह पे कमीशंस को बढ़ा दिया गया है, सेलर से अब और पैसे लिए जाएंगे। इसमें बड़ी प्रॉब्लम उन सेलर्स को होगी जो इंडिपेंडेंट हैं, स्मॉल या मीडियम स्केल बिजनेसमैन है, जिनकी डायरेक्ट Amazon से सेटिंग नहीं है कि वो अपना कमीशन कम करा पाएं। क्योंकि Amazon दो तरीके से इंडिया में काम करता है, बड़े सेलर्स को स्पेशल कमीशन रेट देता है जो नॉर्मल सेलर्स को नहीं मिलता है, तो जो नॉर्मल सेलर हैं वो वैसे भी बड़े सेलर से कंपटीशन नहीं ले पाते, ऊपर से उनको अलग कमीशन रेट दे दिया जाता है या कमीशन डिस्काउंट दे दिया जाता है, तो नॉर्मल सेलर उनसे बहुत दूर हो जाते हैं, वो उनसे कंपटीशन ही नहीं ले पाते हैं। याद रखिएगा ये Amazon की पॉलिसी है कि ये सेलर स्पेसिफिक कमीशन भी देता है लोगों को। मतलब अगर आप बड़े सेलर हैं या Amazon एफिलिएटेड सेलर हैं, आपके कमीशन में बदलाव हो सकता है और होता ही है। मैं तो जानता हूं ऐसे सेलर्स को जिनका कमीशन कम है आपसे, ठीक है, मतलब कुछ भी हो सकता है Amazon India के साथ में। मैं Amazon को डिमोट या प्रमोट नहीं कर रहा हूं, ये मेरा अपना ओपिनियन है, बाकी आप समझदार हैं। यहां पे आते हैं टेबल 2.1, यहाँ पे आपकी जो फिक्स फी है, लिस्टिंग फी है, उसमें भी बदलाव किए गए हैं, बढ़ा दिया गया है। ऐसे ही यहाँ पे भी आएंगे, ये fba का है, अगर आप सेलर फ्लेक्स का है तो उसका नीचे सेलर फ्लेक्स का दिया हुआ है। आप देखेंगे लमसम आप देख, बढ़ाया ही गया है, कम बहुत कम जगह किया गया है, बाकी हर जगह पे फी को बढ़ाया गया है। स्पेशली अगर आप कोरियर रेट देखने आएंगे, फर्स्ट 500 ग्राम में जो लोकल जोन था उसमें फी में बदलाव किया गया है और अब आप देखेंगे आपका 2 से 3 रुपए 4 रुपए फी बढ़ा दी जा रही है। देखने में ये 2-3 रुपए लगता है, लेकिन जब आप इसको बल्क लेवल पे देखेंगे तो ये काफ़ी हैवी अमाउंट हो जाता है। ऐसे ही यहाँ पे नीचे आएंगे आप, सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन कर दी गई हैं, इस पे ज़रूर एक बार आप गौर करिएगा, क्योंकि ये जो फ़ी का बदलाव है ये सेलर्स के ऊपर एक्स्ट्रा बर्डन इम्पोज करने जा रहा है। साथ ही साथ ये भी है कि इन फी के बदलाव के साथ अब आपके पास अगर Amazon पे आपको ग्रोथ लेनी है तो कहीं ना कहीं Amazon पे अब आपको डिफरेंट जीएसटीज लेना ही पड़ेगा, डिफरेंट क्लस्टर्स में जाना ही पड़ेगा। बट यहाँ पे मैं आपको बता दूं, आप में से बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि सर कितने क्लस्टर लेने पे हमारा काम बन जाएगा और हम इन सब सारी चीज़ों से या रीजनल डिस्कवरी से बाहर आ जाएंगे। मैं आपको बता दूं, इसका कोई क्राइटेरिया नहीं है। जो 3 क्लस्टर लेके बैठा है वो अलग परेशान है, उसको 4 और दिए जा रहे हैं। जो 4 लेके बैठा है उसको 4 और दिए जा रहे हैं। जो 5 लेके बैठा है उसको 5 और दिए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि अंदर से जो Amazon हायर अथॉरिटीज है वो ये चाहती है कि आप ऑल इंडिया जितने मैक्सिमम FBA सेंटर्स हैं वहां पे अपने आइटम्स को इनबाउंड कराओ, जिससे वो जल्दी कस्टमर को डिलीवर कर पाए। मैं आपको बता दूं, एक साल पहले ये जो क्राइटेरिया था ये रिवर्स था। Amazon खुद अपना एयर कार्गो से टाई अप बना करके ऐसा मैनेज करता था, आज भी मैनेज करता है वो, कि इंडिया के किसी भी कोने में वो नेक्स्ट डे या 2 दिन में डिलीवरी दे देता है, अगर आप एक्सपीडाइट डिलीवरी चूज करते हैं, स्टैंडर्ड नहीं चूज करते हैं तो। बट अब ये सेलर को चाहता है कि ये हमारे FBA सेंटर्स तक पहुंचे, जितने हमारे मेजर FBA सेंटर्स हैं इंडिया में, और हम कस्टमर को जल्दी डिलीवरी दें।
एक तरीके से कस्टमर एक्सपीरियंस तो इंप्रूव होगा, लेकिन सेलर एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा हैम्पर होगा। और Amazon एक तरीके से रिवर्स चल रहा है। अगर वो चाहता तो रीजनल डिस्कवरी के बजाय लाइक flipkart वो एक ऑप्शन इंट्रोड्यूस कर देता कि भाई अगर आपको फास्ट डिलीवरी चाहिए तो आप यहाँ पे जाइए, क्लिक करिए, यहाँ पे हम जो प्रोडक्ट दिखा रहे हैं वो फास्ट डिलीवरी वाले हैं और यहाँ जो दिखा रहे हैं वो नॉर्मल डिलीवरी वाले हैं। बट कुछ कैटेगरीज में पहले ऑप्शन आए थे, फिर रोल बैक हो गए और अब तो पूरा सर्च इंजन ही उसी हिसाब से चल रहा है। इसीलिए अगर आप नॉर्मल सेलर हैं, इजी शिप सेलर हैं और आप Amazon के राडार पे आ गए हैं तो आपकी सेल डाउन हो रही होगी या बहुत डाउन हो चुकी होगी। राडार पे मैं वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूं कि जब तक आपकी मर्चेंट आईडी को इनके प्रोग्राम में इनरोल नहीं किया जाएगा बैकएंड से, तब तक आपकी विजिबिलिटी हैम्पर नहीं होगी। इसीलिए जो नए सेलर्स हैं जो अभी बस आए हैं, कई बार Amazon उनको एक्सक्लूड कर देता है कि थोड़ा सा वो ग्रो हो जाए फिर उनको टारगेट किया जाएगा। फिलहाल ये जितनी चीज़ें आप सुन रहे हैं ये मेरा अपना ओपिनियन है, मैं Amazon एक्सपर्ट नहीं हूँ, ना मैं Amazon ने मेरे को कुछ बताया है, ये मेरा अपना ओपिनियन है। अगर ये आपके फ़ायदे की है तो आप ज़रूर इसको समझिए और उसी हिसाब से Amazon India पे काम करिए। इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.